Hello, good morning to all class seven के बच्चे जो हिंदी पढ़ते हैं, ये उनके लिए है। हम आपको पढ़ा रहे थे पहले पाठ सत्रह मीराबाई, भाग तीन में इसके प्रश्न उत्तर हैं, इसके शब्दार्थ, इसके तमाम एक्सरसाइज इसी में है रिवीजन के आधार पर। ठीक है, तो जो बच्चे नहीं कर रहे हैं उनको भी आप ध्यान से पढ़िए और अपनी परीक्षा जो आपकी टी टू एग्ज़ाम है वो छब्बीस दस से शुरू होने जा रहा है अक्टूबर के, तो ध्यान से उनको पढ़िए, उन्होंने याद कीजिए और अच्छी तरह से अपना काम करते रहिए। तो मैं एक बार फिर आपको क्लियर कर दूं, पाठ सत्रह मीराबाई क्लास सेवन के बच्चे जो हिंदी पढ़ते हैं उनके लिए। पहला प्रश्न है, मेवाड़ के जागीरदार कौन थे, उनके घर कौन आकर ठहरे? तो इसका उत्तर है, मेवाड़ के जागीरदार रतन सिंह राठौर के यहाँ एक साधु महाराज आकर ठहरे। अगला सवाल है, मीराबाई का जन्म कब और कहाँ हुआ था, उनके माता पिता कौन थे? तो इसका उत्तर है, कहानी लिखने वाला लेखक कहता है, मीराबाई का जन्म चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में राजस्थान के एक राठौर परिवार में हुआ। उनके पिता का नाम रतन सिंह राठौर था। अगला सवाल है, मीरा के अंदर भक्ति भावना किस प्रकार जागृत हुई? आ, लेखक जो वो कह रहा है वो ये कह रहा है सवाल में कि मीरा के अंदर भक्ति भावना किस प्रकार से वो अपनी कविताएं अपनी रचनाएं करती थी और वो किस तरह से उसने मीरा के मन में ऐसी भक्ति भावना का रूप जन्म कैसे ले लिया। इसका उत्तर है, मीराबाई पर अपने दादा राव दूदा के वैष्णव भक्ति के विचारों और क्रियाओं के कारण उनके मन में भक्ति भावना जागृत हुई। अब आ जाओ चौथा सवाल, यहां देखिए, मीराबाई ने अपनी भक्ति और आदर्शों के लिए किस प्रकार की परंपराओं को तोड़ा? आगे देखिए, हाँ, इसका उत्तर है, मीराबाई ने रूढ़िवादी राज परिवार में गलत और पुरानी परंपराओं को तोड़ा। पुराने प्राचीन काल में जो रूढ़िवादी जो परंपराएं चल रही थी, मीरा ने उन सभी परंपराओं का खंडन किया। अगला सवाल है, मीराबाई की भक्ति भावना पर एक प्रकाश डालिए। इसके बारे में लिखना है आपने, मीराबाई भक्ति भावना के वृंदावन और बाद में वो द्वारिका चली गई। मीराबाई कृष्ण के प्रेम में तल्लीन होकर, बिजी होकर, मसरूफ होकर अपनी रचनाएं कविताएं गाती थी। मीराबाई की उपासना में माधुर्य भाव अधिक था। वे कृष्ण को अपने पति के रूप में पूजने भी लगी थी। अगला सवाल है, आप कैसे ये कह सकते हैं कि मीराबाई में एक अभूतपूर्व काव्य प्रतिभा थी? यानी कि लेखक कह रहा है हम कैसे जान सकते हैं, हम ये कैसे कह सकते हैं कि मीराबाई में एक बहुत ही काबिलियत, वो बहुत ही इंटेलिजेंट एक कवि कवित्री भी थी, उनके अंदर बहुत काबिलियत कूट कूट कर भरी हुई थी। किस आधार पर हम ये कह सकते हैं? तो उत्तर है, क्योंकि मीराबाई की सभी रचनाओं में ब्रज भाषा, राजस्थानी भाषा, गुजराती भाषा, के शब्द अधिक मात्रा में मिलते हैं। इस प्रकार हम उसे उस, उनके अंदर भक्ति भावना ज़्यादा थी। अगला सवाल आता है, सही जोड़े बनाइए, मतलब match the following. Ratan Singh Rathore Meera के पति, सॉरी पिता। रतन सिंह राठौर जो है वो मीरा के पिता है, पति नहीं है। अगला है राव दूदाजी मीराबाई के दादा। कुंवर भोजराज मीराबाई के पति। श्री कृष्ण मीराबाई के आराध्य, उनके पूजा, उनके मन में उनके भगवान, उनके ईश्वर। और अगला है राजा विक्रम सिंह मीराबाई के पति के भाई। इसमें एक शब्द प्रश्न आता है, शब्द ज्ञान। श्रुतिश्रम भिन्नार्थक शब्द युग्मों के अर्थ लिखकर आपको बताना है। जैसे आकर, आना, आकार यानी कि बनावट, प्रति यानी लिए सबके लिए, प्रति मने प्यारी, सन तिथि तारीख, सन सारा पूरा, बाल उसे बच्चा भी कहते हैं, वाल दीवार, सदा यानी हमेशा, सादा यानी कि साधारण सिंपल, हर मने सभी और हार मने गले का हार पहनने वाला। अगला सवाल है, नीचे दिए गए शब्दों के समानार्थी यानी पर्यायवाचक शब्द आपको बताने हैं, पर्यायवाची बताने हैं। इनकी शब्द अलग अलग होंगे, अर्थ एक ही होता है। जैसे देवासान स्वर्गवास मृत्यु हो जाना, विष जहर, निजी अपना, उपासना पूजा इबादत, अच्छा पति शौहर यानी कि हस्बैंड, द्वेष यानी कि बुराई निंदा करना, ठीक है। अगला सवाल है, अशुद्ध शब्दों को शुद्ध करना, उसको लिखना है आपने, इनकरेक्ट को करेक्ट करके लिखना है। जैसे पति, पति ऐसा लिखना है, साधु, साधु में छोटे ओ की मात्रा, भक्ति बड़ी ई है, यहां पर आपने भक्ति में छोटी ई डालना है। कष्ट में आधा सा नहीं आएगा, इसमें षटकोण का आधा श आएगा, कष्ट। पोषण में पोषण आगे आएगा और पोष, जब आप सही लिखोगे पोषण तो उसमें षटकोण वाला श आएगा। आभास नहीं आभास, ठीक है। अच्छा, अब आ जाइए यहां पर विलोम शब्द, उल्टा अर्थ वाले शब्द, जीवन मरण, विष अमृत, देश विदेश, प्रेम घृणा, निजी पराया, विरोध सहयोग। तो इनको आपने पढ़ लेना है, इनको आपने समझ लेना है और आपको याद करते रहिए। धन्यवाद।